श्री गणेशाय नमः। जय श्री कृष्ण मित्रों, आज हम इस वीडियो में गुरुवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए उस पर बात करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। गुरुवार को पूरे नियम और निष्ठा से भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से ज्ञान, बल, यश की प्राप्ति होती है। साथ ही माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है, जिससे धन के योग बनते हैं। बृहस्पति देव की पूजा करने से जीवन में खुशियों का आगमन तो होता ही है, साथ ही बृहस्पति ग्रह भी शांत हो जाता है। वही अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में बृहस्पति की स्थिति कमज़ोर है तो व्यक्ति को अन्न, धन, प्रतिष्ठा, स्वास्थ्य सबका नुकसान होता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि गुरुवार के दिन जाने अनजाने व्यक्ति से ऐसी गलती हो जाती है जिससे कुंडली में बृहस्पति की दशा बिगड़ जाती है और भारी अपशकुन हो जाता है। आइए जानते हैं गुरुवार के दिन किन कामों को करने की सख्त मनाही है और किसी भी हालत में इन कामों को करने से बचना चाहिए। गुरुवार को कभी न करें ये काम। नंबर एक, गुरुवार के दिन कभी भी बाल नाखून नहीं काटना चाहिए या कटवाना चाहिए। ऐसा करने से संतान सुख में बाधा उत्पन्न होती है। नंबर दो, गुरुवार के दिन पुरुष या महिला को अपने बाल नहीं धोना चाहिए। इससे कुंडली में गुरु की स्थिति कमज़ोर हो जाती है। इसके साथ ही वैवाहिक जीवन, संतान सुख पर बुरा असर पड़ता है। नंबर तीन, गुरुवार के दिन दक्षिण पूर्व नैऋत्य कोण की ओर पूजा करने से बचना चाहिए, खासकर दक्षिण दिशा की ओर, क्योंकि इस दिशा में दिशाशूल रहता है। नंबर चार, गुरुवार के दिन किसी भी वरिष्ठ व्यक्ति का अपमान नहीं करना चाहिए। नंबर पाँच, गुरुजनों को भूल कर भी निराश नहीं करना चाहिए। नंबर छः, कार्यस्थल पर अपने उच्च अधिकारी, बॉस आदि की निंदा नहीं करनी चाहिए। नंबर सात, इस दिन झूठ बोलने से बचना चाहिए। नंबर आठ, किसी भी धर्म या देवी देवता के बारे में व्यर्थ नहीं बोलना चाहिए। तो मित्रों, गुरुवार के दिन यह सारी बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और आपके संबंधी और मित्रों के साथ यह वीडियो शेयर कीजिए, जिससे उनको भी यह सारी बात की जानकारी मिले। धन्यवाद।